अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my YouTube channel. अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो मेरा नाम है Amna. I do makeup tutorials and everything related to fashion and beauty. आज की वीडियो का टॉपिक जी बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत मज़े का है। मैं आपको बताऊंगी आप किसी भी कलर के ड्रेस के साथ आपने किस तरह से शेड सिलेक्ट करने हैं और किस तरह से आप एक मैचिंग I look create कर सकते हैं, वो भी कलर थ्योरी को यूज़ करते हुए। beginners के लिए सुपर हेल्पफुल वीडियो है। अगर आपको कुछ भी समझ ना ना आ रहा हो कि आप किस तरह की लुक क्रिएट करें तो इस टेक्निक के साथ आप बहुत ही इजीली एक डिसेंट और ज़बरदस्त लुक क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए जी, मज़ीद टाइम वेस्ट किए बगैर वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला स्टेप है आई बेस बनाने का, जिसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ क्राइलॉन की TV paint stick in the shade F S forty five. इस स्टेप के लिए अलग से आई प्राइमर्स भी होते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि आप आई प्राइमर यूज़ करें। जो भी कंसीलर आपके पास है, लिक्विड कंसीलर हो, स्टिक कंसीलर हो, कोई भी आप कंसीलर या फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। और उसको आपने इवनली पूरी आईलिड्स के ऊपर इस तरह से स्प्रेड कर लेना है और इसको अच्छी तरह ब्लेंड करना है। आई बेस को ब्लेंड करने के बाद आपने कोई भी पाउडर लेना है और इसके साथ आईज़ को सेट कर लेना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि हमारे आई शेडोज स्मूथली ब्लेंड हो सके। पाउडर से आप फेस पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं, स्किन कलर का आई शेडो भी यूज़ कर सकते हैं।
सबसे पहले
आपको चाहिए है एक दरमियाने साइज का राउंड शेप का फ्लफी ब्रश, जो एक बेसिक आई ब्लेंडिंग ब्रश होता है, आपको वो चाहिए। और इस पे जो है इसकी मदद से हम अप्लाई करेंगे अपने क्रीज एरिया में शेड, ठीक है। ये एरिया क्रीज एरिया कहलाता है और क्रीज एरिया में हमेशा लाइट कलर का शेड अप्लाई होता है और मैट शेड अप्लाई होता है। कभी भी शिमरी शेड जो है ना क्रीज में अप्लाई नहीं करते। और क्रीज में जो शेड अप्लाई किया जाता है ना उसको ट्रांजिशन शेड कहते हैं। अब यहाँ से हमारी टेक्निक जो है स्टार्ट होती है। सबसे पहले तो आपने ट्रांजिशन शेड डिसाइड करना है। अब किस तरह से डिसाइड करना है बहुत ही ईजी है। एक तो हम ब्राउन शेड यूज करेंगे क्योंकि लाइट ब्राउन जो है ना दुनिया के हर कलर के साथ चल जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम कोई भी ब्राउन उठा के किसी भी ड्रेस के साथ लगा लें तो वो अच्छा ही लगेगा। हमें ब्राउन की टोन का ध्यान रखना पड़ता है। अब कैसे ध्यान रखना बहुत ही ईजी है। अगर आपका ड्रेस वार्म कलर का है, वार्म कलर्स कौन से हैं, रेड है, येलो है, ऑरेंज है, डार्क ग्रीन है। यहाँ पे मैं एक पिक्चर अटैच कर दूंगी जिसमें सारे जो मेन वार्म कलर्स हैं ना वो ऐड होंगे। आप उसे देख के इजीली आपको पता चल जाएगा कि आपका ड्रेस वार्म कलर का है कि नहीं। अगर आपका ड्रेस वार्म कलर का है तो आप क्रीज में ऐसा लाइट ब्राउन लगाएंगे जो कि वार्म टोन में हो। अब आई शेडो कौन सा होता है जो कि वार्म टोन ब्राउन होता है, जिसके अंदर रेड पिगमेंट शामिल होती है या ऑरेंज अंडरटोन होता है, या फिर जो येलो मस्टर्डी टोन के ब्राउन्स होते हैं ना वो भी वार्म ब्राउन कहलाते हैं। अब ये कोई आ, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बात नहीं है, बड़ा इजीली आपको पता चल जाता है। यहाँ पे मैं कुछ स्वॉचेस भी दिखा दूंगी जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन से जो है ब्राउन्स वार्म ब्राउन होते हैं। आप जब स्वॉच करते हैं ना आपको बड़ा ईजिली आइडिया हो जाता है।
दूसरी तरफ अगर आपने कूल कलर्स पहने हुए हैं, कूल ब्लू है, पर्पल है, कूल पिंक है, ग्रे है, तो आपने ऐसा ब्राउन शेड लगाना है जो कि कूल टोन में हो। अब कूल टोन ब्राउन्स कौन से होते हैं? जो थोड़ा ग्रे अंडरटोन में होते हैं, या फिर जो पर्पल अंडरटोन होते हैं, थोड़ा मॉव साइड पे होते हैं, वो भी कूल ब्राउन्स कहलाते हैं। और लास्टली न्यूट्रल ब्राउन्स भी होते हैं जो कि ना ही वार्म टोन में जा रहे होते हैं ना ही कूल टोन में जा रहे होते हैं। अगर आपके पास कोई ऐसा पैलेट है जिसपे कोई अच्छा सा न्यूट्रल ब्राउन शेड है तो वो आप आंख बंद करके किसी भी सूट के साथ लगा सकते हैं, वरना आपने वार्म और कूल का ध्यान। और बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपको ना समझ नहीं आ रहा होता कि आपने जो कलर पहना हुआ है ये वार्म है या कूल है, तो ऐसे में आप उसके ऊपर जिस कलर का काम हुआ हुआ है, एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, उससे डिसाइड कर सकते हैं। अगर गोल्डन कलर का काम हुआ हुआ है तो आपने वार्म ब्राउन्स यूज करने हैं, अगर सिल्वर कलर का काम हुआ हुआ है तो आपने कूल टोन ब्राउन्स यूज करने हैं। अब मैंने पहना हुआ है ब्लैक, ब्लैक और वाइट जो है ना ही वार्म की कैटेगरी में आते हैं ना ही कूल की, लेकिन इस पे गोल्डन कलर का काम हुआ हुआ है तो मैं वार्म ब्राउन शेड यूज। अच्छा, मैं जो ब्राउन ले रही हूँ मैं कॉन्टोर पैलेट से ले रही हूँ, आप कॉन्टोर ब्राउन्स भी यूज कर सकते हैं। और ये जो दोनों शेड्स हैं ना मैं इनको मिक्स करूंगी, ठीक है। आप देख सकते हैं ये वार्म ब्राउन्स हैं, इनको मिक्स करके मैं ट्रांजिशन शेड क्रिएट करूंगी। इस तरह से मैं क्रीज में ब्लेंडिंग कर रही हूँ। ब्लेंडिंग के ऊपर मैंने बहुत सारी वीडियोस में बहुत ज़्यादा डिटेल से भी समझाया हुआ है, तो मैं बहुत ज़्यादा डीपली नहीं बताऊंगी ब्लेंडिंग के बारे में आज की वीडियो में। आज मैं आपको मेनली ये कलर कॉम्बिनेशन की टेक्निक समझा रही हूँ। और ब्लेंड करने के लिए मैं बैक एंड फोर्थ कर रही हूँ ब्रश को इस तरह से, साथ साथ मैं थोड़ा सर्कुलर स्ट्रोक्स भी यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। ये इस तरह से गोल गोल घुमा रही हूँ ताकि शेड इवनली जो है पूरी क्रीज एरिया में ब्लेंड हो जाए।
ठीक है, बिल्कुल भी
क्रीज में इस शेड को ब्लेंड करने के बाद साथ ही आपने लेना है एक स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश, ठीक है, इस तरह का, और सेम शेड आपने लेना है और इसको लोअर लैश लाइन पे अप्लाई करना है। अब जी दोबारा आपने लेना है कोई स्मॉल साइज का ब्लेंडिंग ब्रश, क्योंकि सेकेंडली जो है हम अप्लाई करेंगे आउटर कॉर्नर पे एक डार्कर ब्राउन शेड। और जब भी आपने किसी शेड को स्मॉल एरिया पे फोकस करना होता है ना, तो आपको स्मॉल ब्लेंडिंग ब्रश चाहिए होता है। अगर आप बड़ा ब्लेंडिंग ब्रश यूज करेंगे तो शेड सारा फैल जाएगा। अब आउटर कॉर्नर पे हमने अप्लाई करना है darker brown, same rule follow करना है। अगर आपने क्रीज में वार्म टोन ब्राउन लगाया था तो आपने आउटर कॉर्नर पे भी ऐसा ही ब्राउन लगाना है जो कि वार्म टोन में हो, और अगर आपने क्रीज में कूल टोन ब्राउन लगाया था तो ऐसा ही ब्राउन लगाना है जो कि कूल टोन में हो। और अगर आपके पास ऐसा डार्कर ब्राउन है जो न्यूट्रल टोन में हो तो वो कूल क्रीज वाले शेड के साथ भी चल जाएगा और वार्म क्रीज वाले शेड के साथ भी चल जाएगा।
मेरे पास
है जी मेकअप रेवोल्यूशन का टैमी पैलेट, और इसमें जो शेड है ये वाला कोकोनट, ये थोड़ा न्यूट्रल ब्राउन है, ठीक है, ये न्यूट्रल डार्कर ब्राउन है, इसको मैं अप्लाई करूंगी आउटर कॉर्नर, ठीक है। और आपने इस शेड को आउटर कॉर्नर पे ना पैक करना है, पैक मतलब कि प्रेस करना है, अभी आपने ब्लेंड नहीं करना। ब्राउन शेड को अप्लाई करते हुए एक बात का ध्यान रखना है कि ये आपकी लोअर क्रीज से ऊपर नहीं जाना चाहिए। ये जो पॉइंट है ना, इससे ऊपर नहीं।
जाना।
ब्लेंड करने के बाद ना जब हम इस शेड को डिफ्यूज करेंगे तो वो वैसे ही थोड़ा ऊपर तक चला जाएगा, यानी क्रीज के साथ मिल जाएगा। लेकिन अगर हम पहले ही उसको बहुत ऊपर तक ले जाएंगे तो ब्लेंड करने के बाद वो और ऊपर चला जाएगा, तो इसलिए हमने इसको लोअर क्रीज तक ही रखना है, क्रीज की डेप्थ से ऊपर लेके नहीं जाना। अब क्या करना है कि आपने ब्रश को ना बिल्कुल हल्का सा साफ करना है, यानी ये जो ब्राउन शेड है इस पर बहुत ज़्यादा भी ना लगाओ, लेकिन इसको बिल्कुल साफ भी नहीं करना, थोड़ा सा ये ब्राउन शेड इस पर लगा रहना चाहिए। और हम क्या करेंगे, जो आपने क्रीज में शेड अप्लाई किया था ना, इसके ऊपर आपने वो अप्लाई करना है। इससे क्या होगा, दोनों शेड्स मिक्स हो जाएंगे, एक दरमियान का शेड क्रिएट हो जाएगा, जिसकी मदद से हम इन दोनों शेड्स को आपस में ब्लेंड करें। ठीक है, अगेन स्मॉल ब्रश ही यूज करना है, हम नहीं चाहते ब्लेंड करते हुए ये शेड फैल जाए। और आपने बहुत ही स्मॉल स्ट्रोक्स यूज करते हुए ना इस शेड को ब्लेंड करना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा बड़े बड़े स्ट्रोक्स यूज़ करेंगे तो ये शेड फैल जाएगा। इसलिए आप देखें बहुत ही प्रिसाइज तरीके से हम इसको ब्लेंड करेंगे, छोटे छोटे से इस तरह से सर्कुलर मूवमेंट्स और बैक एंड फोर्थ, हल्का हल्का सा इसके किनारों पे। ठीक है, अब आपने क्या करना है, आपने दोबारा से पहले वाला ब्रश लेना है और इसके साथ फर्दर जो है ना इसको ब्लेंड कर देना, कोई हार्श एजेस ना रह जाए। ब्लेंडिंग जो है बहुत ही ज़बरदस्त और फ्लॉलेस किस्म की हो गई है। अब हम अप्लाई करेंगे शिमर शेड। अब शिमर शेड किस तरह से सिलेक्ट करना है, बहुत ही ईजी है। जिस भी कलर की एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, जिस भी कलर का काम हुआ हुआ है आपके सूट पे, उस कलर का आपने शिमर शेड लेना है। अगर गोल्डन काम हुआ हुआ है तो गोल्डन शेड अप्लाई करना है, अगर सिल्वर काम हुआ हुआ है तो सिल्वर, ऑफ वाइट हुआ है तो ऑफ वाइट, ठीक है, उस हिसाब से आपने सेलेक्ट करना है। अब मेरे ड्रेस पे ना कॉपर गोल्ड काम हुआ हुआ है तो मैं कॉपर गोल्ड कलर का ही शिमर यूज। मैं मेकअप रेवोल्यूशन के रीलोडेड वेलवेट रोज पैलेट में से ये वाला शेड ले रही हूँ और इसको फिंगर्स के साथ ही अप्लाई करूंगी, क्योंकि हमने कोई कट क्रीज वगैरह नहीं की हुई, तो आपको फ्लैट ब्रश यूज करने की जरूरत नहीं है। आप simple ठीक है, लास्टली अपनी लुक को मजीद फ्लॉलेस करने के लिए आपने क्या करना है, आपने ब्रश लेना है और उसके ऊपर जो आउटर कॉर्नर पे शेड अप्लाई किया था या जो क्रीज में शेड अप्लाई किया था वो आपने लेना है और उसको हल्का हल्का सा ये जो लाइन क्रिएट हो रही है ना शिमर और आउटर के दरमियान, उस पर प्रेस करना है ताकि ये लाइन डिफ्यूज हो जाए और ये सारी लुक जो है ना फ्लॉलेस हो जाए। बस आपको कोई ब्लेंडिंग इवन स्ट्रोक्स भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपने प्रेस करना है हल्का हल्का सा। अच्छा, मैं ना आउटर कॉर्नर पे जब डार्क ब्राउन लगाया था ना, उसके साथ ही आप चाहें तो लोअर लैश लाइन पे भी डार्क ब्राउन लगा लें, मैं उसको भूल गई थी, तो अब मैं अप्लाई कर रही हूँ डार्क ब्राउन। लेकिन आपने डार्क ब्राउन को ना सिर्फ लोअर लैश के आउटर पार्ट पे रखना है, यानी इससे आगे आपका डार्क ब्राउन नहीं आना चाहिए, ठीक है।
इसके बाद हमारा Eye makeup तो जी कंप्लीट हो चुका है, बस अब फिनिशिंग टचेस ऐड करने हैं, जिनमें से एक है विंग लाइनर। अगर आपको विंग लाइनर पसंद है तो आप विंग लाइनर बना लें, नहीं तो आप सिंपल लाइनर भी लगा सकते हैं। और मेरी आवाज़ को थोड़ा इग्नोर करें, मेरा गला ख़राब है तो आवाज़ थोड़ी बैठी हुई है। वैसे तो मैंने ये वीडियो काफ़ी दिन पहले अपलोड करनी थी, बट तबीयत ख़राब होने की वजह से कर नहीं पाई, बट अब इंशाल्लाह मैं रेगुलरली अपलोड करूँगी। उसके बाद मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया है इनर कॉर्नर पे और ब्राउ बोन एरिया पे।
उसके बाद मैंने बनाया है जी इनर कॉर्नर और मैंने वाटर लाइन में न्यूड कलर की पेंसिल अप्लाई की। एक्चुअली पेंसिल नहीं अप्लाई की, मैंने क्राइलॉन की टीवी पेंट स्टिक को ही वाटर लाइन में अप्लाई की है। और मैंने मस्कारा अप्लाई किया है, ठीक है। लैशेज़ मैंने स्किप की, आप चाहें तो लैशेज़ अप्लाई कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। और जी ये है फाइनल लुक जो कि मैंने अपने ड्रेस के साथ मैच करते हुए क्रिएट की है। आप किसी भी ड्रेस के साथ जो है लुक मैच कर सकते हैं इस टेक्निक को यूज़ करते हुए, चाहे वो ब्लू हो, पर्पल हो, रेड हो, जैसे कि मैंने आपको वीडियो में बताया। और जी अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं जी अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।